इंडिया की स्पेस एजेंसी इसरो का प्लान है कि 2025 तक हम ह्यूमंस को स्पेस में लेके जाएंगे और सेफली वापस भी लेके आएंगे। इस प्लान का नाम है gaganyaan mission. अब इसे पूरा करने के लिए इसरो जो भी रॉकेट चाहिए, जो भी इंजन चाहिए, सब चीजों को प्रिपेयर कर रहा है। तो जो रॉकेट यूज किया जाने वाला है उसमें CE-20 cryogenic engine का यूज किया जाएगा। इसी को रिसेंटली इसरो ने टेस्ट किया है सक्सेसफुली। अब यहां मैंने कहा cryogenic engine, इसका क्या मतलब हुआ? देखो, कोई भी इंजन जब आप यूज करते हो उसको काम करने के लिए किसी ना किसी फ्यूल की जरूरत होती है। आप गाड़ी यूज कर रहे हो, उसमें आप पेट्रोल डला रहे हो, वो पेट्रोल खुद जलता है और उस गाड़ी को एनर्जी प्रोवाइड करता है। इस केस में यहां पर हम जो फ्यूल यूज करते हैं वो है आपका हाइड्रोजन, लेकिन वो गैस फॉर्म में नहीं, वो लिक्विड फॉर्म में। दूसरा, आप गाड़ी जब स्टार्ट कर रहे हो आपको इग्निशन के लिए गाड़ी में किक करना पड़ सकता है। इग्निशन के लिए आज के टाइम पर सेल्फ बटन्स भी है। तो वैसे ही यहां पर भी आपको एक ऑक्सीडाइजर चाहिए जो उस जलने की प्रोसेस को स्टार्ट करे या फिर स्टॉप करे। तो ऐसा ऑक्सीडाइजर यहां पर होगा oxygen, oxygen again in a liquid form. अब देखो, cryogenic engine जब मैं कह रहा हूं इसका मतलब होता है कि आपका जो फ्यूल है और जो आपका ऑक्सीडाइजर है, ये दोनों के दोनों बहुत ही ठंडी, बहुत ही कम टेम्परेचर में काम कर रहे हैं। कितना कम temperature? Around minus one fifty degree Celsius, इतना कम क्योंकि स्पेस में आपको ऐसा टेम्परेचर मिल सकता है। तो यहां पर आप देखोगे जब ये टेम्परेचर में चीजें चल रही है उसे आप क्रायोजेनिक टेम्परेचर कहते हो और इसीलिए नाम भी cryogenic engine है। अब जब भी आप किसी रॉकेट में ऐसा इंजन सेट कर रहे हो तो ऐसा ये रॉकेट दिख रहा हो तो cryogenic engine आपको यहां ऊपर दिखेगा, ना कि नीचे। कोई भी रॉकेट अलग-अलग स्टेजेस में डिवाइडेड होता है। नीचे यहां पर आप देख रहे हो, ये पहला स्टेज कह सकते हो आप इतना, सेकंड ये बीच वाला कह सकते हो। पहला स्टेज का काम है कि जल्दी से जल्दी रॉकेट को यहां से ऊपर उठाए, थ्रस्ट बहुत ज्यादा चाहिए, तो वहां पर आप सॉलिड फ्यूल यूज करते हो। फिर बीच में आप यूज करते हो लिक्विड फ्यूल, लेकिन ऊपर यहां आपको बहुत ज्यादा थ्रस्ट नहीं लगे, लेकिन आपको एक अच्छा सोर्स चाहिए, तो यहां cryogenic engine यूज हो रहा है। तो जब वो रॉकेट ऊपर पहुंच चुका है, उसे अब ऑर्बिट में अपनी इस चीज को सेट करना है, तब ये इंजन एकदम बेस्ट माना जाता है। अब इस केस में हमने कहा, हमने हाइड्रोजन फ्यूल का स्पेसिफिकली यूज किया है, और वो क्यों, उसके पीछे रीजन है।
हाइड्रोजन फ्यूल की जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो सबसे ज्यादा मानी जाती है। कैलोरीफिक वैल्यू मतलब इस फ्यूल की एनर्जी प्रोड्यूस करने की क्षमता। मतलब आप अगर पेट्रोल जलाते तो जितना एनर्जी निकलता, उसी क्वांटिटी में अगर आप हाइड्रोजन जलाओगे तो जितनी एनर्जी निकलेगी वो बहुत ज्यादा होगी। दूसरा, इसकी जो एग्जॉस्ट वेलोसिटी है वो भी बहुत ज्यादा है। इसका क्या मतलब हुआ, जब ये आपका फ्यूल चल रहा है तो आपने जो बाइक में, कार में एग्जॉस्ट या फिर जो सिलेंडर्स एंड में लगे होते हैं आपने देखे होंगे, उसमें से ये किस स्पीड से एयर बाहर निकलती है, जो भी गैसेस हैं बाहर निकलते हैं। अब यहां से मान लो यहां नीचे से ये जो गैसेस एग्जॉस्ट से निकल रही है, जितनी ज्यादा स्पीड से निकलेगी उतना ही तो ज्यादा थ्रस्ट ये नीचे मारेगा और रॉकेट आगे ऊपर जा सकता है। तो ये हम देखते हैं हाइड्रोजन के केस में सबसे ज्यादा है। और क्योंकि आप जब हाइड्रोजन को कंप्रेस करके उसको टेम्परेचर कम करके लिक्विड में कन्वर्ट कर रहे हो, तो जो आपकी फ्यूल टैंक है उसका साइज आपको बहुत ज्यादा नहीं लगेगा। गैस को बहुत ज्यादा जगह लगती है, लिक्विड को बहुत कम, सॉलिड को और भी कम। हमने यहां लिक्विड में रखा है तो टैंक साइज कम हो गया, उसका जो वजन है ओवरऑल रॉकेट का इस वजह से कम हो जाएगा। तो काफी अच्छा है हाइड्रोजन इस मामले में। लेकिन एक प्रॉब्लम है हाइड्रोजन के साथ। अगर आपको हाइड्रोजन लिक्विड फॉर्म में रखना है, हाइड्रोजन यूजुअली आपको दिखता है क्या? नहीं, वो गैस फॉर्म में रहता है। उसे लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए आपको इसे एकदम ही क्रायोजेनिक टेम्परेचर में रखना पड़ेगा, यानी बहुत ही कम टेम्परेचर में। और वो रखने के लिए हमारे पास ऐसी एक टेक्नोलॉजिकल सिस्टम होनी चाहिए जो कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स होगी और बहुत महंगी भी होगी। दूसरा, हाइड्रोजन गैस क्योंकि उसके जो मॉलिक्यूल है बहुत छोटे-छोटे हैं, तो आपने जो भी सिस्टम बनाया हो उससे वो इजीली लीक भी हो सकती है। और लीक होने के बाद ऐसा नहीं है कि वो खत्म हो जाएगा इसलिए हम डर रहे हैं। ये गैस बहुत ही फ्लेमेबल यानी बहुत इजीली जल जाती है, तो वहां पर अगर लीकेज हो गया तो कोई ना कोई बहुत बड़ा हादसा भी हो सकता है while using this kind of thing. अब इसलिए हम हाइड्रोजन से थोड़ा डरते भी हैं। अब इंडिया की केस में अगर हम ऐसे क्रायोजेनिक इंजन्स की बात करें तो आज तक हम टोटल तीन ऐसे इंजन्स यूज कर चुके हैं या फिर कर रहे हैं। पहला था के वी डी वन, हमारा अपना नहीं था ये, ये रशिया ने नाइनटीन एटीज़ के टाइम पर हमें प्रोवाइड किया था कि आप यूज कर लो। हालांकि अमेरिका तब नहीं चाहता था कि हम ये रशिया से खरीदे, अमेरिका ने हमेशा कोशिश करी इंडिया पर सैंक्शन लगाए या फिर इंडिया ऐसी क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी यूज ही ना कर पाए, लेकिन चलो रशिया ने हेल्प करी। उसके बाद हमने सोचा हम खुद ऐसी चीज डेवलप करते हैं, तो हमने पहली बार डेवलप किया सी ई सेवन पॉइंट फाइव। अब ये डेवलप हमने किया, लेकिन इसका जो डिजाइन था वो पूरा का पूरा हमने के वी डी वन का ही कॉपी किया है। तो रशिया से ही डिजाइन उठाया, डेवलपमेंट हमने किया।
अब जो हमने CE-20 बनाया है इस बार, उसका डिजाइन भी हमारा अपना है और सारा डेवलपमेंट भी हमने खुद इंडिया ने ही किया है। किसने किया डेवलप? तो ये है आपकी body liquid propulsion system centre, जो कि इसरो की एक सब्सिडरी बॉडी है। उन्होंने ये सारा का सारा काम किया है। और कहा जा रहा है ये जो इंजन है वो दुनिया भर के सबसे स्ट्रॉन्ग cryogenic engine में से एक है। और जैसे ही इंडिया ऐसी क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी खुद की डेवलप कर लेता है तो वो इंडिया को दुनिया में सिक्स स्पॉट पे लेके जाएगा, एक ऐसी कंट्री जो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी रखती है। हमारे पहले पांच लोग ये कर चुके हैं। कौन? इसमें है यूएसए, रशिया, चाइना, जापान और यूरोप की जो स्पेस एजेंसी है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी, ये लोग ये काम ऑलरेडी कर चुके हैं। फिलहाल जो हमारा वाला ये इंजन है, इसकी कैपेसिटी आप देखो, जो भी लो अर्थ ऑर्बिट होता है, लो अर्थ ऑर्बिट आप देख सकते हो समवेयर अराउंड हमारे जो सरफेस है वहां से 160 से लेकर 2000 किलोमीटर की दूरी तक अगर आप जाते हो, उसको हम लो अर्थ ऑर्बिट कहते हैं। तो उसमें हम एटलीस्ट आठ टन तक का पेलोड, पेलोड यानी जो भी सामान आप लेके जा रहे हो उतना सामान आप लेके जा सकते हो यूजिंग दिस रॉकेट। और इसके लिए जो पूरा लॉन्च व्हीकल हम यूज करते हैं वो यूज होगा लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री, जो कि बहुत फेमस है इंडिया में। इसे हम कई बार बाहुबली रॉकेट भी कहते हैं, क्योंकि ये इंडिया का सबसे स्ट्रांग, सबसे बड़ा लॉन्च व्हीकल है। लॉन्च व्हीकल यानी जो लॉन्च करने में हेल्प करता है, ठीक है। So this is all about CE twenty engine.